जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग MFL india कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए MFL india का शेयर प्राइस काफ़ी दिनों से नीचे की तरफ ही जा रहा है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि इस कंपनी में एक्चुअली चल क्या रहा है और शेयर प्राइस ऊपर जाने की क्या संभावना है, तथा जो कंपनी का बिजनेस मॉडल है और जो कंपनी का फंडामेंटल है उसके हिसाब से कोई नया व्यक्ति अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उन्हें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर पहले से कोई व्यक्ति ऊपरी लेवल पर बाई करके इसमें फंसे हुए हैं तो उन्हें अब आगे क्या करनी चाहिए, आगे की उनकी स्ट्रेटजी क्या होगी। इस वीडियो में इन सभी मुद्दों पर एकदम आसान भाषा में बात होगी, बस आप लास्ट तक बने रहिए। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जो MFL india कंपनी है यह काम करती है, मतलब एक लॉजिस्टिक बेस्ड कंपनी है और कार्गो बेस्ड भी इसको कह सकते हैं। इस तरह की जो कंपनियां होती हैं, जो भी प्रोडक्ट यह बनाती है उनको ट्रांसपोर्टेशन का काम करती हैं। यानी कि अब जब हम कार्गो बेस्ड कंपनी की बात करते हैं तो ये जो सामान बनाती है उसको विदेशों तक में सप्लाई करती हैं, चाहे एयर मार्ग से करें या शिप द्वारा कंटेनर में भर के सामान को विदेशों तक में पहुंचाए, यही सब ये कंपनी काम करती है। समझेंगे मार्केट कैप है सत्तावन करोड़ तिरसठ लाख रुपया, यानी कि एक penny stock है, यह तो आप जानते ही हैं। शेयर प्राइस देखिए एक रुपया छप्पन पैसा आज के दिन का शेयर प्राइस, और देखेंगे तो अभी डाउन जा रहा है, काफ़ी दिनों से डाउन जा रहा है। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। फिलहाल समझिए हाई लगा चुका है दो रुपये उनासी पैसा का, और ये हाई लगाए थे इसी साल इसने जनवरी में, जनवरी में इक्कीस जनवरी के आसपास इसने अपना हाई बनाया था। और देखेंगे तो बाईस जनवरी से शेयर प्राइस डाउन जाने लगा, जो कि चौबीस फरवरी तक कंटिन्यूअस डाउन गया। और इस दौरान एक माह तक जब इस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में रहा तो इसका प्राइस दो रुपये उनासी पैसा से कम होकर एक रुपये तैंतीस पैसा तक रह गया। समझिए कि एक माह में ही लगभग डेढ़ परसेंट यह शेयर टूट चुका है, टूट चुका था। और उसके बाद 24 फरवरी से देखेंगे तो फिर मतलब 24 फरवरी तक तो डाउन आया, 25 फरवरी से फिर इसमें अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ और 25 फरवरी से 15 मार्च तक share price up trend graph में रहा। फिर यहाँ देखिए तो एक रुपया तैंतीस पैसा से शेयर प्राइस बढ़कर एक दो रुपया दस पैसा तक पहुँच गया। लेकिन फिर क्या हुआ कि 15 मार्च के बाद से देखेंगे तो शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में है, जो अभी तक डाउन ट्रेंड में ही है, और दो रुपया दस पैसा से कम होकर आ गया है एक रुपया छप्पन पैसा तक। तो अब आगे क्या हो सकता है, देखिए अभी तो चूंकि डाउन ट्रेंड में है तो अभी आगे अगर सपोर्ट लेवल की बात करें, मतलब कहाँ पर जाके यह प्राइस डाउन ट्रेंड ठहरेगा, तो पहला सपोर्ट लेवल एक रुपया पचास पैसा, एक रुपया पचास पैसा पर भी अगर नहीं ठहरता तो दूसरा जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल रहेगा वो रहेगा एक रुपया तैंतीस पैसा का। उम्मीद है कि यह कंपनी का शेयर प्राइस जो नीचे जा रहा है एक रुपया तैंतीस पैसा तक आने के बाद ठहर जाएगा, और अगर वहाँ पर भी नहीं ठहरता और नीचे चला जाता है तब इसका शेयर प्राइस एक रुपये तक जाने की संभावना है। हालांकि एक रुपये तक नहीं जाना चाहिए, उम्मीद है कि यहाँ तक आने के बाद शेयर प्राइस सपोर्ट लेकर ऊपर उठ जाएगा। इसलिए अगर रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो जो पहला रेजिस्टेंस लेवल है एक रुपये उनहत्तर पैसा का और दूसरा जो रेजिस्टेंस लेवल है एक रुपये उनासी पैसा का, और अगर इसको पार कर लेता है तो समझिए कि शेयर प्राइस दो तीन रुपये तक आराम से जा सकता है। इसको आप शॉर्ट टर्म का टारगेट मान सकते हैं। अब समझेंगे एक अगर रिटर्न की बात करें तो देखिए एक सप्ताह में कंपनी ने कुछ कमा के नहीं दिया है, एक माह में भी कुछ कमा के नहीं दिया है। हालांकि छः माह का रिटर्न और साल भर का रिटर्न दोनों कंपनी का अभी भी पॉजिटिव में है। हालांकि साल भर का रिटर्न तो मैक्सिमम penny stock का देखेंगे तो पॉजिटिव में ही रहता है, लेकिन बेसिकली एक माह और एक सप्ताह का रिटर्न जब निगेटिव में है तो इसका मतलब है कि अभी शेयर प्राइस डाउन जाने का, थोड़ा और डाउन जाने के चांसेस बनते हैं।
अगर वॉल्यूम की बात करें तो देखिए वॉल्यूम धीरे धीरे इसमें इंक्रीज होना शुरू हो गया, मतलब वॉल्यूम में तेजी आना शुरू हो गया है। देखेंगे एक दिन में उनतालीस लाख का वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है, जहां पहले दो दिन में सिर्फ सैंतीस लाख का ही वॉल्यूम क्रिएट हुआ था। इसी तरह अगर एक माह में बात करें तो ओवरऑल एक माह में सिर्फ तिरपन लाख का ही वॉल्यूम क्रिएट हुआ था, लेकिन अब एक सप्ताह में देखेंगे तो लगभग पचास लाख का वॉल्यूम सिर्फ एक सप्ताह में क्रिएट हो रहा है। अगर ओवरऑल देखा जाए तो वॉल्यूम अच्छा खासा इसमें क्रिएट होने लगा है और जब वॉल्यूम बढ़ता है तो शेयर प्राइस ऊपर जाने के चांसेस बढ़ते हैं, फंडामेंटल के बदौलत नहीं, लोगों के शेयर खरीदने के बदौलत। अब यहाँ समझेंगे, अगर आप मनी कंट्रोल या इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पर जाएंगे और वहाँ फोरम सेगमेंट खोलेंगे तो ज़्यादातर लोग इसको, ज़्यादातर लोग और जो मैक्सिमम इंडिकेटर्स हैं वो इस स्टॉक को सेल करने की सलाह दे रहे हैं। इसके पीछे कारण क्या है? वो कारण ये है कि इसका फंडामेंटल, कंपनी का बिजनेस मॉडल तो काफ़ी अट्रैक्टिव है। एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो कंपनियां बिजनेस करती हैं उनके पास डॉलर में पैसा आता है, व्यापार उनका अच्छा चलता है, लेकिन जरूरी है कि फंडामेंटल भी स्ट्रांग होना चाहिए। तो देखिए कंपनी का जो बुक वैल्यू है निगेटिव में है। किसी भी कंपनी का अगर बुक वैल्यू निगेटिव में है तो ये सबसे निगेटिव पॉइंट होता है उस कंपनी के लिए। और अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें, जो एज ए शेयर होल्डर्स हम लोगों के लिए काफ़ी जरूरी होता है, क्योंकि रिटर्न ऑन इक्विटी का मतलब ही होता है इसमें सिर्फ शेयर होल्डर्स का ही रुपया लगा होता है। तो अगर साल भर में रिटर्न ऑन इक्विटी कुछ नहीं मिलता है तो शेयर होल्डर्स को फंडामेंटल की बदौलत कुछ कमाई नहीं होगा, ऑपरेटर्स के बदौलत अगर थोड़ी बहुत कमाई हो जाती है तो अलग बात है। तो यहाँ रिटर्न ऑन इक्विटी का कुछ पता ही नहीं है। कर्जा कंपनी के ऊपर है, देखिए छः करोड़ उनतालीस लाख का कर्ज है, कर्ज कुछ ज़्यादा नहीं है और इसमें भी अच्छी बात है कि कर्जा धीरे धीरे कंपनी का कम हो रहा है। और अगर रिजर्व की बात करें तो रिजर्व बिल्कुल नहीं है, निगेटिव में है। कंपनी की जो संपत्ति है, असेट्स जिसको कहते हैं, पाँच करोड़ इक्कीस लाख की है और उसमें भी धीरे धीरे देखेंगे तो गिरावट हो रहा है, मतलब फंडामेंटल बहुत ठीक नहीं है, फंडामेंटल को कंपनी को सुधार करने की जरूरत है। अब समझिए प्रमोटर्स तो इसमें बिल्कुल नहीं है, एकदम zero point four two percent के आसपास इसमें उनकी हिस्सेदारी है और पब्लिक के पास मैक्सिमम शेयर्स कह सकते हैं कि लगभग हंड्रेड परसेंट शेयर्स पब्लिक के पास ही पड़ा हुआ है। तो अगर ओवरऑल बात करें कि हमें इस कंपनी में करना क्या है, तो आपको अगर पहले से इस कंपनी में बने हुए हैं तो कम से कम क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने तक बने रहिए। क्वार्टर फोर का रिजल्ट अगर अच्छा आता है तो ऑपरेटर्स एक बार इसमें हावी होंगे और शेयर प्राइस को लेकर ऊपर जाएंगे। तो अगर आप फंसे हुए हैं तो वहाँ पर बेच के निकल जाइएगा, और नहीं भी अगर आप निकल सकते तब तक इंतजार कीजिए जब तक इसमें आपको प्रॉफिट ना हो जाए, वरना लॉस में बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, अगर कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बेशक आप कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी बढ़िया है, लेकिन एक छोटे अमाउंट के साथ जो काफ़ी दिनों के बाद भी बढ़े या नहीं भी बढ़े तो आपको तनाव नहीं हो। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।